हेलो फ्रेंड, मैं Akash, welcome to plant Caregiver. बहुत से ऐसे प्लांट होते हैं जिनका रिज़ल्ट बारिश में ही अच्छा देखने को मिलता है। आज मैं उन्हीं प्लांट के बारे में बात करने वाला हूँ। इस लिस्ट में पहला प्लांट है ये सॉन्ग ऑफ इंडिया। ये बारिश के मौसम में कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाता है। इसकी इस तरह से छोटी कटिंग अगर आप लेकर मिट्टी में इस तरह से दबा देते हैं तो ये कुछ ही दिनों में बारिश के सीज़न में ग्रो हो जाता है। इस लिस्ट में दूसरा प्लांट है बोगनविलिया। बहुत ही सुंदर इनके फ्लावर आते हैं और ये भी बारिश के सीज़न में बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। इनके प्लांट आपको रोड साइड में दिख जाएंगे, वहाँ से आप इनकी ढेर सारे कलर में ढेर सारी कटिंग ला सकते हैं और किसी भी कंटेनर में इस तरह से दबा देते हैं तो ये बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये फाइलोडेंड्रॉन। बारिश के सीज़न में देख सकते हैं इस प्लांट पर इस तरह के एरियल रूट आते हैं जिसकी वजह से ये कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाता है। और मॉन्स्टेरा को भी आप इस सीज़न में कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। मॉन्स्टेरा की इस तरह की कटिंग लाकर आप किसी भी कंटेनर में इस तरह से दबा देते हैं तो कुछ ही दिनों में ये अपनी ग्रोथ स्टार्ट कर लेता है। कलांचू अगर विंटर में आपको अच्छी ब्लूमिंग चाहिए तो आप इस टाइम कलांचू की ढेर सारी कटिंग ग्रो कर सकते हैं। ये कुछ दिन पहले मैंने ग्रो किया था, देख सकते हैं नई पत्तियां आना स्टार्ट हो गया है। इसके अलावा गुलदाउदी को भी आप इस टाइम cutting se grow कर लें। मैंने बनाया था वीडियो लेकिन वो डिलीट हो गया है। और गुड़हल, इसकी भी आप ढेर सारी कटिंग इस टाइम ग्रो कर लें क्योंकि सभी कटिंग इसकी आसानी से ग्रो नहीं होती हैं। पाँच छः कटिंग लगाएंगे, तीन चार आसानी से चल जाएंगी। तो इस तरह की पेंसिल जितनी मोटी कटिंग आप लेकर इनकी जो एक्स्ट्रा लीफ होती हैं उन्हें काट कर हटा दीजिए और मिट्टी में दबा दीजिए। ये रेनी सीज़न में बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाएगा। और अभी तक अगर आपने इस प्लांट की कटिंग नहीं लगाई है तो लगा लीजिए। ये रेनी सीज़न के अलावा किसी दूसरे सीज़न में इतनी आसानी से ग्रो नहीं होता है। फाइकस, इसकी भी आप ढेर सारी कटिंग ग्रो कर सकते हैं। इसकी कटिंग तो आपको रोड साइड में भी दिख जाएंगी। ये प्लांट रोड साइड में अक्सर लगे हुए दिख जाते हैं। इनकी इस तरह से छोटी छोटी कटिंग लेकर एक्स्ट्रा लीफ हटा दीजिए और मिट्टी में दबा दीजिए। पाँच छः कटिंग लगाएंगे तो एक दो आसानी से चल जाएंगे, इसलिए इनकी कटिंग आप ज़्यादा लगाएं। क्रोटॉन, इन्हें भी आप बारिश के सीज़न में cutting se grow कर सकते हैं। इसके अलावा इस प्लांट पर आप एयर लेयरिंग भी कर सकते हैं। तो इस तरह की कटिंग लेकर आप किसी भी मिट्टी में दबा देंगे तो ये रेनी सीज़न में आसानी से ग्रो हो जाएगा।
मैक्सिकन पिटूनिया, इसकी भी आप ढेर सारी कटिंग रेनी सीज़न में ग्रो कर सकते हैं। देख सकते हैं इसमें भी एरियल रूट आते हैं रेनी सीज़न में, इसलिए ये रेनी सीज़न में कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाता है। बहुत ही कम केयर में ये चलने वाला प्लांट होता है और टेरेस गार्डन के लिए बहुत ही बढ़िया प्लांट होता है। आयरिसीन, इसे भी आप रेनी सीज़न में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। गार्डन को कलरफुल बनाने के लिए ये बढ़िया प्लांट होता है। तो इस तरह से छोटी कटिंग लेकर मिट्टी में दबा दीजिए, आसानी से ग्रो हो जाएगा। इसके अलावा ये मनी प्लांट कुछ दिन पहले मैंने कटिंग से ग्रो किया था, बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। ये अरेबियन वैक्स आईवी देख सकते हैं, नए पत्ते भी इसमें आ चुके हैं। और इस प्लांट को भी मैंने कुछ दिन पहले कटिंग से ग्रो किया था। और ये बेबी रबर प्लांट, इसमें भी नए पत्ते आना स्टार्ट हो गए हैं। विनका, इन्हें भी आप रेनी सीज़न में कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। छोटी छोटी कटिंग रेनी सीज़न में आसानी से ग्रो हो जाती हैं। इनकी भी आप कटिंग लेकर किसी भी कंटेनर में दबा दीजिए। कुछ ही दिनों में, पाँच से छः दिन में ये अपनी ग्रोथ स्टार्ट कर देते हैं। कोलियस, इन्हें भी आप रेनी सीज़न में कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। कुछ दिन पहले ही मुझे ये कटिंग मिला था, मैंने सारी कटिंग ग्रो किया था, लगभग सभी कटिंग आसानी से ग्रो हो गई हैं। सैंसेवेरिया, इसकी भी आप छोटी छोटी कटिंग लेकर इस टाइम मिट्टी में दबा देंगे तो कुछ ही दिनों में इसमें बेबी प्लांट आ जाएंगे। और ये कटिंग मैंने कुछ दिन पहले ग्रो किया था, देख सकते हैं इसमें बहुत बढ़िया रूट आ चुके हैं। तो इस तरह की कटिंग लेकर आप मिट्टी में इस तरह से दबा दीजिए, कुछ ही दिनों में, लगभग 10 से 15 दिन में इनमें रूट आ जाएंगे रेनी सीज़न में। ड्रेसिना, इन्हें भी आप रेनी सीज़न में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। जहाँ से आप इसे कट करेंगे वहाँ से और ढेर सारे सूट्स आएंगे और आपका प्लांट और भी बुशी हो जाएगा। रेफेनबेकिया, इसे भी आप रेनी सीज़न में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। इसकी आप इस तरह की कटिंग जिसमें एक लीफ नोड आया हो उसे मिट्टी में दबा देंगे तो ढेर सारे प्लांट बन जाते हैं। देख सकते हैं ये कटिंग से ग्रो हुआ प्लांट है। अब मैं चाहूँ तो इसे हटाकर किसी कंटेनर में, किसी दूसरे कंटेनर में भी ग्रो कर सकता हूँ। वेरीगेटेड बनियन ट्री, इसे भी आप रेनी सीज़न में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा रबर प्लांट को भी आप रेनी सीज़न में कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फोर ओ क्लॉक, इसकी भी कटिंग रेनी सीज़न में ग्रो हो जाती है। फ्लावर ढेर सारे कलर में आते हैं, फूलों से हल्की खुशबू भी आती है। तो इस तरह की कटिंग लेकर आप मिट्टी में दबा दीजिए, लगभग 10 से 15 दिन में ये अपनी ग्रोथ स्टार्ट कर लेता है। चंपा, इसे भी आप रेनी सीज़न में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। इसकी कटिंग लेकर आप 10 से 15 दिन के लिए शेडी एरिया में ड्राई भी कर सकते हैं। अगर ड्राई करेंगे तो इसका बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलता है। ये इतनी आसानी से फिर गलता नहीं है।
एक्लिफा, इसे भी आप रेनी सीज़न में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। गार्डन को कलरफुल बनाने के लिए बढ़िया प्लांट होता है। मनी प्लांट, इसे भी आप रेनी सीज़न में इसकी ढेर सारी कटिंग ग्रो कर सकते हैं। देख सकते हैं इस तरह के एरिया रूट आते हैं, इसलिए ये रेनी सीज़न में कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। बहुत कम केयर में ये चलने वाला प्लांट होता है। ये कटिंग मैंने कुछ दिन पहले ग्रो किया था। पेंसिल कैक्टस, इसे भी आप रेनी सीज़न में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया प्लांट होता है, बहुत कम केयर में ये ग्रो होने वाला प्लांट होता है। वांडरिंग ज्यू, इसे भी आप रेनी सीज़न में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। इसकी कटिंग लेकर अगर आप किसी भी कंटेनर में फेंक भी देते हैं तो भी ये रेनी सीज़न में बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। टर्टल वाइन, इसकी भी आप रेनी सीज़न में कटिंग लेकर किसी भी कंटेनर में रख दीजिए, ग्रो हो जाएगा और कुछ ही दिनों में पूरे कंटेनर को भी कवर कर लेगा। हड़जोड़, इसे भी आप रेनी सीज़न में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। जेड प्लांट, इसे भी आप रेनी सीज़न में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। सिंगोनियम, इसमें भी देख सकते हैं इस तरह के एरिया रूट आते हैं। ये भी रेनी सीज़न में पाँच से छः दिन में आसानी से ग्रो हो जाता है। बहुत सारे कलर में ये प्लांट आता है। देख सकते हैं सभी प्लांट में अच्छी एरिया रूट आई हुई हैं। गिलोय, इसे भी आप रेनी सीज़न में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। देख सकते हैं ये इनके एरिया रूट है और इनके एरिया रूट काफ़ी लंबे होते हैं। देख सकते हैं बहुत ही ऊंचे से ये नीचे तक आए हुए हैं। टिकोमा, इसे भी आप रेनी सीज़न में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। जितने भी परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट होते हैं उन्हें आप रेनी सीज़न में कटिंग से ग्रो करना ना भूलें। ये लेंटाना है, ये कचनार, इनका रिजल्ट बारिश के मौसम में और उधर फरवरी में ही अच्छा देखने को मिलता है। ये कॉस्मोस, कनेर, इसलिए इन सभी फ्लावरिंग प्लांट को आप ज़रूर रेनी सीज़न में ट्राई करें। ये मधुकामिनी, जितने भी फ्लावरिंग वाइन होती हैं जैसे कि मधुमालती, टिकोमा या फिर अपराजिता, ट्रम्पेट वाइन, इन सभी को आप रेनी सीज़न में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा स्पाइडर प्लांट, इससे भी आप रेनी सीज़न में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। रियो, ये भी रेनी सीज़न में आसानी से ग्रो हो जाता है। ये पर्पल हार्ट, ये डेविस बैकबोन, पता चट्ठा, टेंगल हार्ट, अजवाइन, ये सभी प्लांट रेनी सीज़न में बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी ग्रो हो जाते हैं।
Permanent flowering plant, indoor plant, hanging basket plant, ये सभी प्लांट रेनी सीज़न में cutting se grow हो जाते हैं। खासकर परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट, इनकी आप कटिंग ज़रूर Grow कीजिएगा क्योंकि इनका रिज़ल्ट बारिश में और फरवरी में ही अच्छा देखने को मिलता है। इसके अलावा इंडोर प्लांट, इनकी भी आप कटिंग ज़रूर Grow कीजिएगा, इनका भी रिज़ल्ट बारिश में ही अच्छा देखने को मिलता है। इसलिए ऐसे प्लांट जो कि किसी दूसरे मौसम में आसानी से Grow नहीं होते हैं, उन्हें आप बारिश के मौसम में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।